सियावर रामचंद्र की जय। श्री रामानंद भगवान की जय। श्री राधे राधे। भक्तों, तीर्थ में स्वयं ठाकुर जी विराजते हैं और यदि वही फिर संत बनकर या भक्त बनकर के तीर्थ यात्रा करने आवे तो तीर्थ को तो बहुत आनंद मिलता है, अतिशय आनंद मिलता है। लेकिन यदि हमारे प्रभु को वहाँ आने में रास्ते में परेशानी हो रही है तो तीर्थ स्वयं भगवान की अगवानी करने के लिए पहुंच जाते हैं। ऐसी घटना घटी थी, कल आप श्रवण कर रहे थे कि हरिद्वार से बद्रिकाश्रम अर्थात बद्रीनाथ जा रहे थे गुरुदेव भगवान श्री रामानंद जी महाराज और साथ में हजारों संत। तो हरिद्वार में ही नर नारायण जो बद्रीनाथ में विराजमान हैं, वो दोनों लोग प्रत्यक्ष प्रकट हो गए। उनका रूप ऐसा था कि साधु लोग भी टिक नहीं पा रहे थे सम्मुख, उनके तेज के सम्मुख। फिर भगवान श्री रामानंद जी ने शंख ध्वनि किए और निकल करके अपनी कुटिया से बाहर आए। ये दिव्य नर नारायण बहुत लंबे लंबे थे। फिर तुरंत ही रामानंद भगवान भी उनके बराबर लंबाई के हो गए और स्वागतम करुणा निधौ ऐसा बोलते हुए दोनों लोगों को गले से लगा लिया और दोनों भाव विह्वल हो गए। पहले तो शंख ध्वनि से ही इतना ज़्यादा आनंद विभोर हो गए कि उनका शरीर लगता था कि नेत्र बंद होने पर खड़ा कैसे, सो कैसे रहे, खड़े खड़े सो रहे थे। इतना आनंद विभोर थे प्रेम की समाधि में। और जब गुरुदेव भगवान ने स्वागतम करुणानिधौ कह के गले से लगाया तो अतिशय प्रेम विभोर हो गए, बार बार मिल रहे थे। बोले, आप हमारा दर्शन करने आ रहे थे ना, इतने पहाड़ पार करने पड़ते, दुर्गम पहाड़, वन, बर्फ के पहाड़, जहाँ की आपके कोमल चरणों को कष्ट हो जाता। भयानक नदियाँ, पानी लगने वाले झरने, बिच्छू, सर्प, शेर, ये सब रास्ते में पड़ते। इतना संतों को लेकर आप आते तो बहुत कष्ट आपको मिलता। आप परम सुंदर और सुकुमार हैं, इसलिए हम आपके पास ही आ गए, जिससे आपको इतना चल के हमारे पास न आना पड़े। भिक्षा लिया है और उसके बाद दोनों लोग अर्थात नर नारायण अंतर्धान हो गए। सब संतों को दर्शन उनका प्राप्त हो गया हरिद्वार में, और संत लोगों का हृदय भी आनंद से भर गया। हरिद्वार ही बद्रिकाश्रम बन गया उस दिन। और आचार्य भगवान ने फिर बद्रिकाश्रम की यात्रा का विचार हटा दिया कि जब स्वयं नर नारायण यहीं आ गए तो अब जाना ठीक नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा अब मत आइए, वहाँ कष्ट आपको होगा। तो नर नारायण का दर्शन पा करके संत बहुत पुलकित हो रहे थे। इस प्रकार दिव्य आमोद प्रमोद के आनंद में, प्रमो आमोद प्रमोद में मग्न सभी संत जन गंगा जी में स्नान करते थे हरिद्वार में। कोई तैरते, कोई स्तुति करते, गाते बड़े भाव से, जय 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 मातेश्वरी गंगे, त्रिभुवन तारिणी तरल तरंगे, जय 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 मातेश्वरी गंगे, त्रिभुवन तारिणी तरल तरंगे। इस प्रकार से गंगा मैया में स्नान कर करके गंगा मैया की स्तुति संत लोग करने लगे। और कोई संत तो कथा सुनाते नरनारायण भगवान की, गुरुदेव भगवान की, गंगा मैया की। फिर वहां से आचार्य भगवान ने कश्मीर की यात्रा की। मार्ग में अनगिनती भक्त शिष्य हो गए, चरणों में आए। और महाराज कितने कृपाल गुरुदेव की बहुत से पापियों को भी पवित्र कर दिया। जो चरण में आए, कैसे भी पापी थे, उन सब का कल्याण किया, उद्धार किया। और जहाँ जहाँ दुष्ट ज़्यादा थे वहाँ पर भक्तों का एक धर्मरक्षक बल बना दिया। इस प्रकार से एक नहीं अनेक जगह धर्मरक्षक सेना तैयार की, जो जो से रक्षा अपनी कर सके।
जहाँ जहाँ आचार्य भगवान जाते वहाँ वहाँ के यवन शासक सुन करके नाम भय के मारे स्वागत करने आते। वो कहते अरे ये तो वही है रामानंद भगवान, जो काशी से ही बैठे बैठे हम सब लोगों का अजान नमाज सब बंद कर दिए थे। पूरी दुनिया के मुसलमानों का अजान और नमाज बंद कर दिए थे। फिर हम लोगों की प्रार्थना से चालू किया, नहीं तो हमारा तो इस्लाम ही ख़त्म कर सकते थे वो। वही आए हुए हैं, तो डर के कारण स्वागत करने जाते थे। बहुत सी वस्तुएं भेंट में ले करके आते थे और डरे हुए बड़ाई करते थे। बादशाह लोग भी और उनके फकीर लोग भी आते थे। आचार्य ने मार्ग में चलते हुए पंजाब में खूब धर्म प्रचार किया। सभी सुबुद्धि वाले hindu वैष्णव हो गए। पंजाब का बहुत सुधार किया। जब कश्मीर पर पहुंचे तो सहस्रों संतों को देख करके मुसलमान बहुत लज्जित हुए तथा वहां के विद्वान पंडित जिन्हें विद्या का घमंड रहता था, वे आंधी की तरह दल बना करके आए। और उनके एक प्रधान थे दिग्विजयी पंडित, उनका नाम था दिग्विजयी देवेंद्र पंडित। उन्होंने अपने पांडित्य के तेज से बहुत से विद्वानों को हराया था। उन्होंने आकर के आचार्य से तर्कयुक्त विवाद प्रारंभ किया। पहले अहंकार से फूले हुए थे ना, तो चरणों में शरणागत नहीं हुए। तर्कयुक्त विवाद प्रारंभ किया। भगवान के अवतारों को अवतार ही नहीं मानते थे। वो कहते थे पूर्ण ब्रह्म ईश्वर कभी अवतार ले नहीं सकता, और अवतार लेता है तो ब्रह्म नहीं रहता। तब आचार्य भगवान ने कहा, जो परमात्मा सर्वशक्तिमान है वह यदि स्वयं कभी अवतार लेना चाहें और अवतार न ले न ले सकें तो उनकी सर्वशक्ति की बात तो झूठी हो जाएगी, उनकी शक्ति में कमी हो जाएगी, क्योंकि सर्वशक्तिमान आप ही बता रहे हैं। तो जब सर्वशक्तिमान है तो अवतार भी लेने की शक्ति है। वो सर्वशक्तिमान ही नहीं जो भक्तों की इच्छा के अनुसार उनको दर्शन देने के लिए आ न सके। तब फिर उस दिग्विजयी ने तर्क रखी कि जगत में जन्म लेने पर उसकी ईश्वरता ही क्या रहेगी।
तब आचार्य भगवान ने उत्तर दिया, यह तर्क कुटिलतापूर्ण है, व्यर्थ है। ऐसा तर्क दुखदायक है जिसमें कोई सार नहीं। सरल और सुंदर तर्क गंभीरतापूर्ण हो तो सुखद होता है। जैसे कोई दूध को गर्म करने के लिए आग पर चढ़ाता है तो आवश्यकता अनुसार आउट जाने पर आग बुझा देनी चाहिए, और यदि कोई आग बढ़ाता ही जाए बढ़ाता ही जाए तो दूध भस्म हो जाएगा, राख हो जाएगा। जैसे अत्यंत आग से दूध उफनकर निकल जाता है, वैसे ही अति तर्क दुखद होता है। सिद्ध होते ही आग को तुरंत बुझा देना चाहिए। ये वाणी सुनते ही दिग्विजयी देवेंद्र की हृदय की आंखें खुल गईं। वो वाणी बाण की तरह लगी, सारा भ्रम दूर हो गया। तब आचार्य भगवान ने मधुर शंख बजा दिया, जिसे सुन करके वो दिग्विजयी देवेंद्र पंडित जो काश्मीर का था, वो गदगद हो गया, बिल्कुल हृदय प्रेम विभोर हो गया। सहसा उनकी प्रेम समाधि लग गई गहरी, और उस दिव्य शंख ध्वनि से तो उनको वास्तविकता का ज्ञान हुआ। वो जग करके अपना सब विद्याभिमान त्याग कर आचार्य के शिष्य हो गए। जैसे महाभारत में युद्ध के समय अर्जुन की दिव्य रूप देखने की दशा हुई थी, दिव्य रूप देखने के बाद अर्जुन ने भगवान का जो विश्व रूप देखा था, उसके बाद जो अर्जुन की दशा हुई थी और उन्होंने समस्त मर्म पूछा तथा शिव जी का प्यारा श्री राम मंत्र ग्रहण किया। बिल्कुल अर्जुन की तरह से उनकी स्थिति हो गई थी। चरणों में बार बार पढ़ रहे थे, जैसे भगवान कृष्ण के चरणों में अर्जुन बार बार पढ़ रहे थे, ऐसे ही शंखध्वनि के द्वारा जो स्थिति हुई है दिग्विजयी पंडित देवेंद्र पंडित की, तो बार बार गुरुदेव के चरणों में पड़ने लगे और फिर दीक्षा प्राप्त किया। इस प्रकार उस दिग्विजयी को जीत कर एक अपूर्व कार्य किया। नहीं तो सब पंडितों को वो ऐसा बना दिया था वहां पर कि भगवान के अवतारों को ही नहीं मानते थे वो लोग। काश्मीर में प्राचीन से प्राचीन जो संस्कृत के ग्रंथ थे वो दिग्विजयी के द्वारा मंगवाए। उन ग्रंथों को एकत्रित करके अपने आश्रम काशी में पहुंचा दिया। संतों ने ले जा करके उन ग्रंथों को श्रीमठ में विशाल पुस्तकालय सजाया। इधर आचार्य भगवान विजय शंख बजाते हुए काश्मीर से चले।
महाराज ऐसे अगणित चरित्र गुरुदेव भगवान के प्रकट हुए और सभी चरित्र विचित्र और अति विस्तृत लीलाएं थी उनकी। और महाराज विद्वान लोग जो थे वो कश्मीर के सब चरणों में आकर के पड़े। फिर कश्मीर से आकर के गुरुदेव भगवान नैमिषारण्य के लिए चले। नैमिषारण्य तीर्थ जंगल है, अब तो शहर जैसा हो गया, नहीं तो पूरा जंगल था, अब भी जंगल वहाँ बहुत है। जहाँ मनु जी महाराज ने तप किया था और भगवान श्री सीताराम जी का दर्शन प्राप्त किया था। मानस में आप लोगों ने पढ़ा है, तीर्थवर नैमिष विख्याता आज पुनीत साधक सिद्धाता, पहुंचे जाए धेनु मत तीरा, ऐसा वर्णन किया गया। तो मार्ग में बहुत से नगरों को दुख रहित करते हुए नैमिषारण्य में पधारे गुरुदेव भगवान। वहाँ चक्रतीर्थ और अमृत सरोवर का दर्शन किया। संत जन सुंदरवन की शोभा देखने लगे। वहाँ पर बड़े बड़े ऋषि मुनि और योगीराज स्वच्छंद तप कर रहे थे। आचार्य भगवान का आगमन सुनकर वे सब तपस्या छोड़ छोड़ करके दर्शनार्थ दौड़े आए और अपनी जिज्ञासाएं सम्मुख रख करके समाधान प्राप्त किया। सुंदर उत्तर जो भी वो मांगते थे उन्हें आचार्य भगवान देते थे। नैमिषारण्य में नित्य प्रति महान सत्संग होने लगा। कथा कीर्तन, प्रभु का यशगान होता, प्रेम समुद्र की लहरें उठती थी। एक दिन गोमती नदी के पार जाकर के आचार्य भगवान ने बड़ा विशाल भंडारा किया। उसमें खीर की मुख्यता थी। कई कई प्रकार की दिव्य खीर बनाई गई थी। बड़े बड़े तपस्वी महात्मा उसमें एकत्रित हुए। वे सब महात्मा ऐसे प्रसन्न थे मानो सूखे वन में वसंत ऋतु हो रही थी। फूल खिले थे। वन में सर्वत्र श्री राम नाम ध्वनि हो रही थी। वहां तप करने वाले संत इतने अच्छे थे कि गुरुदेव का सानिध्य प्राप्त करके ब्रह्मानंद का समुद्र सा लहरा रहा था। नैमिषारण्य संपूर्ण मनोरथों को पूर्ण करने वाला तीर्थ, उसकी महिमा का वर्णन कर आचार्य भगवान फिर वहां से चले। साथ में अपार शिष्य समूह चारों ओर चल रहा था, जैसे चंद्रमा के साथ चकोर आ रहे हों।
गुरुदेव भगवान का सानिध्य पा करके साधु संत, बड़े बड़े महान तपस्वी सिद्ध सब लोग प्रेम विभोर होकर भाग रहे थे, उनके साथ दौड़ रहे थे। गुरुदेव भगवान सहज चाल से चल रहे थे, लेकिन वो सब दौड़ रहे थे। और इतना आनंद विभोर थे सब कि जंगल पहाड़ रास्ता कैसा भी हो सबको चलना है। और ये तो सब भक्त थे, संत थे, लेकिन कहीं कहीं कुटिल लोग भी मिले। उनको गुरुदेव भगवान का तेज ही सीधा कर देता था एक क्षण में। आचार्य के साथ संतों का समाज ऐसा लगता था जैसे चलता फिरता वैकुंठ हो। लीला के समुद्र आचार्य थे, तरंगों के समान संत वृंद थे। आनंदित मन से अयोध्या आए। दिग्विजय सूर्य मानो उदय होकर साथ में आया था। संत समूह अयोध्यापुरी का दर्शन करके गदगद हो रहे थे और जय सिया राम कीर्तन करते हुए नेत्रों से प्रेमाश्रु बहाते हुए प्रफुल्लित हो रहे थे। अपने इष्टदेव श्री राम जी का धाम देखकर संत वृंद शिव जी के तरह से तांडव नृत्य करने लगे और कहने लगे कि चारों भैया इन्हीं गलियों में सदा खेलते हैं। अयोध्या की रज उठाकर मस्तक पर लगाते हैं और हृदय से लगाते थे बार बार उस रज को, कभी मस्तक से, कभी हृदय से, कभी नेत्रों से। अयोध्या के रजकण बार बार नेत्र में, हृदय में, मस्तक में लगाकर प्रणाम करते और प्रेम विभोर होते। सब कहते थे इसी रज में राम जी के चरण पड़े हैं। हमारे सौभाग्य को धन्य है कि आज हमें गुरुदेव भगवान के साथ इस रज का दर्शन हो रहा है। सरयू की लहरों को देखकर बड़े प्रसन्न हो रहे थे साधु लोग। ये करुणा रूप कही गई है, ऐसा बोलते थे। सरयू मैया साक्षात करुणा के रूप हैं। ये वशिष्ठ जी की पुत्री हैं और राम जी को बहुत प्रिय है। ऐसी सरयू की जय हो, जय हो, ऐसे लोग बोल रहे थे। और भाव विभोर साधु लोग कह रहे थे कि चाहे जितना ही कोई यज्ञ करे, बड़े बड़े तप करे, अनंत तीर्थ करे, परंतु कोई पल भर भी अयोध्या में निवास करे तो उन सब पुण्यों से अधिक फल अयोध्या वासी को प्राप्त हो जाएगा।
सब संत अयोध्या के वन उपवन की शोभा देख देख करके और प्रमोद वन की छटा देख करके लुभाए गए, आनंदित हो गए। वन, कुंड, सरोवर, कुंज आदि सब बड़े ही मनोहर लग रहे थे। वहां जल के पक्षी कूद रहे थे, मोर नाच रहे थे, चारों ओर सुंदर फूल प्रफुल्लित थे, सुंदर मंदिर मणियों से जड़ित शोभायमान थे। गान, वाद्य, समाज, कथा, कीर्तन चारों ओर चल रहा था। अवध की भूमि बड़ी प्यारी लग रही थी। अयोध्या बड़ी सुहावनी थी। श्री सीताराम नाम कीर्तन, श्री सीताराम का नाम संकीर्तन और उसकी ध्वनि हर जगह कानों में आ रही थी। अवध के स्त्री पुरुष सब परम भक्त और सच्चे संत थे। भक्तों, तुलसीदास जी ने लिखा है ना, तुलसी तब के से अजहु जानिए रघुवर नगर बसैया। जैसे राम जी के अवतार काल में अयोध्यावासी थे, तब के से अजहु जानिए, उसी तरह से आज भी जानिए रघुवर नगर बसैया। अयोध्या में भक्ति सदा तरुण होकर नृत्य करती रहती है। माया की आंच वहां भक्तों पर नहीं आने पाती। ऐसी अयोध्या का दर्शन करके आचार्य भगवान सब संतों के सहित बहुत आनंदित हुए। आचार्य भगवान का आगमन सुन अयोध्या के नर नारी, संत महंत सभी दौड़ दौड़ करके दर्शन करने के लिए आते थे और लगातार संतों की भीड़ आती रही। अपने अपने कार्यों को छोड़ करके भाग चले आ रहे थे। कोई फूलों की माला पहनाते थे, कोई आरती करते थे, कोई गुरुदेव भगवान का गुण गाते थे, स्तुति कर रहे थे। चारों ओर जय ध्वनि हो रही थी। वो जनता का कोलाहल प्रेमपूर्ण और अद्भुत था। कोई धन न्यौछावर करके लुटा रहा था, कोई महान मोद में भर करके कीर्तन कर रहा था। जय श्री राम, जय जय हनुमान, जय श्री रामानंद भगवान। ऐसा कीर्तन लोग प्रेम विभोर होकर करते थे। बड़े बड़े अयोध्या के विद्वान आचार्य जो बड़े सम्माननीय थे, वो लोग गुरुदेव भगवान से मिलने के लिए आए, दर्शन करने आए और दर्शन करके अपने अपने जीवन को सफल मान रहे थे। बाद में सब एकत्रित हुए और मुसलमानों ने जो दुख दिए थे वो सुनाने लगे कि लाखों हिंदुओं को जबरन भ्रष्ट करके मुसलमान बना लिया है। अयोध्या के आसपास अनगिनती यवन सब दिख रहे थे। तो संतों ने कहा, महाराज उन्हें त्यागना ठीक नहीं है, उनको आप अपना लें। तब आचार्य भगवान ने कहा, आप लोगों ने जो जो दुख पाए हैं उन सब का बदला लिया जाएगा। मैं देश का सुधार करूंगा। मुसलमानों ने जो यंत्र यहाँ टांगे हैं उनके नीचे से जो निकलता है वह यवन बन जाता है अचानक, उनके यंत्रों की शक्ति के द्वारा। उन यंत्रों को मैं नष्ट कर दूंगा, वहाँ अपना अधिकार कर दूंगा। धर्मभ्रष्ट वहाँ एकत्रित होकर के आने लगे और अपने अपने सब दुख सुनाने लगे। तो आचार्य भगवान ने ग्राम ग्राम के सब धर्मभ्रष्टों को इकट्ठे होने की आज्ञा दी। लाखों इकट्ठे हुए और अपनी सिद्धि के प्रभाव से सहसा सबको hindu बना दिया। सबके सहसा चोटी निकल आई, सबके गले में कंठी अपने आप बंध गई, सबके तिलक भी लग गए। और तब सारी अयोध्या को लोग ऐसे प्रफुल्लित हुए जैसे सूर्य उदय होने पर कमल खिल जाते हैं। घाटों पर ये उन्होंने जो यंत्र लगाए थे वो सब टूट गए गुरुदेव भगवान के तेज से ही। सारा अधर्म का अंधकार मिट गया। उस समय त्रेता में जैसा राम राज्य के समय आनंद था, आनंद छाया हुआ था, वैसे ही आनंद सबको मिल रहा था। आचार्य को देख करके अयोध्या के संत लोग आनंद विभोर थे, जैसे चंद्रमा को देखकर समुद्र उमड़ता है। आचार्य के प्रताप का बल पाकर फिर अयोध्या की फुलवाड़ी फूलने फलने लगी। संत जन आकर के सत्संग करते थे। श्री राम कथा के रहस्य रस की तरंगें उठती थी। तो भक्तों, एक दिन अयोध्या के संतों की विशाल सभा हुई, क्योंकि सब कह रहे थे ऐसा अवसर फिर जीवन में नहीं मिलना। उस सभा के सभापति आचार्य भगवान श्री रामानंद जी को बनाया गया। जैसे प्रातः सूर्य उदय होता है वैसे ऊंचे मंच पर शोभायमान थे गुरुदेव भगवान। आगे आ करके संत महंत मालाएं पहनाते थे और आरती करते थे। सभा में आचार्य भगवान ने अपना दिव्य प्रवचन सबके लिए कृपा करके सुनाया। अयोध्या के निवासी सभी प्राणी परम धन्य हैं, क्योंकि नित्य उनके द्वार पर मुक्ति लुटाई जाती है। वहाँ के निवासी श्री सीताराम जी को प्राणों के समान प्रिय हैं।
अयोध्या के सभी लोग प्रायः वैष्णव हैं, सभी वैराग्यवान हैं, सभी माया त्यागी और सभी इंद्रियजित हैं। वहाँ वैष्णव की मंडली सर्वत्र दिखाई देती है, इसलिए अयोध्या वैकुंठ से भी अधिक आनंददायी प्रतीत होती है। ये वैष्णव धर्म सर्वश्रेष्ठ है और उसके समान कोई दूसरा धर्म कर्म नहीं है। श्री वैष्णव का सत्संग मन लगाकर जो करता है उसे पराभक्ति मिल जाती है। पराभक्ति ही परम गति देने वाली है। जो लोग वैष्णव की बड़ाई अर्थात प्रशंसा केवल कर देते हैं, वो लोग बिना तप किए तप का फल प्राप्त कर लेते हैं। निंदा करने वाले को पाप लगता है भक्तों। भारतवर्ष मुक्ति का क्षेत्र है। यहाँ जन्म लेकर नीच प्राणी भी उत्तम गति प्राप्त करता है, किंतु जो वैष्णव से द्रोह करते हैं वो नरक में जाते हैं। जो मूर्ख मनुष्य वैष्णवों को कष्ट देता है वो मरने के बाद शूकर होता है या कुत्ता होता है। जो वैष्णवों की निंदा करता है वो बार बार मेढक का जन्म पाता है। जो वैष्णवों को मारता पीटता है उसका भविष्य में चोरों के द्वारा मस्तक काटा जाता है। तथा जो प्रेम से वैष्णवों की सेवा करता है वो बिना परिश्रम के संसार से पार हो जाता है। जो वैष्णवों को प्रेम से निमंत्रण देकर भोजन कराता है वह अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष चारों पदार्थ प्राप्त कर लेता है। जो वैष्णव का तात्पर्य आप भगवान का भक्त समझना, जो भगवान का सच्चा भक्त हो वैष्णव है। जो वैष्णवों के चरण धोकर चरणोदक पीते हैं, मृत्युलोक में उनका ही जीवन धन्य है। वो भविष्य में भगवान के अत्यंत प्रिय होते हैं। जो वैष्णवों के प्रसादी प्राप्त करते हैं वो पूर्ण परमार्थ के ज्ञाता हैं। उन्हें प्रभु सब कुछ देते हैं, क्योंकि वैष्णव भगवान को प्राणों के समान प्रिय हैं। वैष्णव वैष्णव अर्थात भगवान के जो भक्त हैं भगवान को बहुत प्रिय हैं। वैष्णवों की रक्षा के लिए प्रभु सदा धनुष बाण धारण किए रहते हैं। जो वैष्णव इंद्रियों को जीत कर सबसे वैराग्य करके प्रभु का भजन करते रहते हैं वो परम धन्य है। वो संसार को तारने वाले हैं। उनका शरीर मेघों तथा वृक्षों के समान परोपकार के लिए संसार में रहता है। वैष्णवों का कर्तव्य भी इसी प्रकार से भक्तों बहुत महान होता है।
उनका स्वरूप और स्वभाव भी ऐसा होता है कि वैसा बन जाने से जीवन धन्य हो जाता है। और लोभ तथा पाप, लोभ जो है सब पापों की जड़ है, इसलिए वैष्णव को लोभ नहीं करना चाहिए। विषयों से वैराग्य रखे, अधिकतर मौन रहे, एकांत में सदा प्रभु का स्मरण करे, सरल हो, सदाचारी हो, शुभ गुण सुशीलता आदि धारण करे, किसी की निंदा न करे तथा अभिमान तनिक भी न रखे। भक्तों, गुरुदेव भगवान ने वैष्णव के लक्षण जो बताए हैं उनकी चर्चा मैं आगे और करूंगा। आज गुरुदेव भगवान और सब संतों को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय।